बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, सलामुन अलैकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम Just For Kids में। जैसे कि आप जानते हैं, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है दो नन्हे सितारे, दो नन्हे एंकर्स। सलामुन अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम अस्सलाम।
और मैं उम्मीद करती हूँ घर बैठे हमारे प्यारे प्यारे छोटे छोटे नन्हे नन्हे स्टार्स जो हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, ये हमारे आज के एपिसोड से काफ़ी कुछ सीखेंगे। बच्चों, जैसे कि हम जानते हैं कि ये जो अय्याम गुजर रहे हैं, ये जो दिन गुजर रहे हैं, ये अय्याम फ़ातिमी के दिन हैं। अय्याम फ़ातिमी के इन दिनों में हम बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं और असल तौर पर अपने आप को बना सकते हैं बिल्कुल ठीक।
फातिमी।
तो बच्चों, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे इस सेगमेंट में हमारे जो नन्हे नन्हे स्टार्स हैं, ये हमारे साथ स्टोरी शेयर करते हैं। तो आइए देखते हैं कि सबसे पहला आज हमारे साथ स्टोरी कौन शेयर करने वाला है। लेकिन उससे पहले जानने की कोशिश करेंगे कि बच्चे बीबी फ़ातिमा ज़हरा के बारे में क्या जानते हैं। सनाया, आप हमें बताएं कि अय्याम फ़ातिमी हम क्यों मनाते हैं?
बीबी फातिमा तो ज़हरा का दुख मनाते हैं हम।
बीबी फ़ातिमा ज़हरा के लिए गिरिया करते हैं हम, गम मनाते हैं हम। बीबी को शहीद कर दिया गया। क्या हुआ था बीबी के साथ? इससे
बैड एनिमीज ने बीबी पर जला हुआ दरवाज़ा गिरा दिया।
हाँ, बीबी फ़ातिमा ज़हरा पर जलता हुआ दरवाज़ा गिरा था। और ये सारी चीज़ें तो हम मजलिस में सुनते ही हैं, हमें बैठकर इसके बारे में सोचना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि हम अपने आप को बेहतर इंसान बनाएं और बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को खुश करें। तो बच्चों, आप मुझे बताइए कि आप लोगों ने स्टोरीज प्रिपेयर की है?
जी।
हाँ।
पक्का?
पक्का।
आपने?
हाँ।
तो आज पहले स्टोरी कौन शेयर करेगा?
मैं।
आप रेडी हैं?
जी।
तो मोहम्मद अब्बास करमाली, आप स्टार्ट कीजिए।
मेरी स्टोरी का नाम है उदास कौवा।
उदास कौवा।
हम्म।
ओके, कौवा उदास था?
हम्म।
क्यों?
एक बार एक बहुत बड़ा जंगल था और उसमें ना एक क्रो रहता था।
हम्म।
वो एक पेड़ पे बैठा था। पास की नदी में से उसने एक ब्यूटीफुल सा वाइट फेदर्स वाला, पूरा वाइट फेदर्स वाला स्वान देखा। वो उसके पास गया और उसने उसे कहा, तुम कितने कितने लकी हो कि तुम पूरे वाइट हो, तुम कितने अच्छे दिखते हो और तुम तो पानी में स्विम भी कर सकते हो।
राइट।
मैं कितना अगली हूँ, मैं तो पूरा ब्लैक हूँ, मेरी आवाज़ भी एकदम अगली है।
ओ।
फिर स्वान ने कहा, मेरे से ज़्यादा लकी तो पैरट है, उसके तो उसके फेदर्स तो रंग बिरंगे कलरफुल है और उसकी आवाज़ भी एकदम स्वीट है।
देन
फिर क्रो पैरट के पास जाता है और उसे कहता है, पैरट तुम कितने लकी हो, तुम्हारे पास तो कलरफुल फेदर्स है जो इतने ब्राइट दिखते हैं और तुम्हारी आवाज़ भी कितनी स्वीट है।
आराम से।
मैं तो कितना अगली हूँ, मैं तो पूरा ब्लैक हूँ, मेरी आवाज़ भी कितनी अगली है।
ओह, क्रो बहुत सैड था ना।
हाँ।
फिर क्रो ने क्या किया होगा सर आया?
अ, मुझे नहीं पता, वो तो अब्बास ही बता सकता है अभी।
राइट, अब बात स्टोरी जानता है, तो फिर आगे क्या हुआ?
फिर पैरट ने कहा, मेरे से ज़्यादा लकी तो पीकॉक है, उसके फेदर्स तो मे, उसके फेदर्स तो मेरे से भी ज़्यादा कलरफुल है और जब वो उसके फेदर्स खोलता है तो दूर दूर से लोग उसे देखने आते हैं।
हम्म, आपको पीकॉक पसंद है?
जी।
और आपको?
मुझे कम पसंद है, कम पसंद है।
तुमको कम पसंद है। तो आपका फेवरेट बर्ड कौन सा है?
हाँ,
मेरा फेवरेट बर्ड पैरट।
पैरट। और आपका?
मेरा भी पैरट।
पैरट। अरे वाह, फिर आई एम श्योर तो जो क्रो है अब वो पीकॉक से मिलने गया होगा।
जी।
फिर आगे क्या हुआ?
फिर वो पीकॉक के पास जाकर उसे कहने लगा, तुम कितने लकी हो कि तुम्हारे पास तो इतने कलरफुल और ब्राइट फेदर्स है और, और मैं तो कितना अगली हूँ, मैं तो पूरा ब्लैक हूँ, मेरी आवाज़ भी कितनी अगली है। फिर पीकॉक ने कहा, यही तो मेरी बुरी चीज़ है
यानी कलरफुल फेदर्स पीकॉक की बुरी चीज है,
जी, ताकि इसी के वजह से तो उसे लोग केज में बंद करके लेके चले जाते हैं। और पीकॉक ने क्रो से कहा कि तुम तो कितने लकी हो और तुम तो उड़ भी सकते हो और तुम तो पूरे खुले आसमान में फ्री हो। फिर उसी वक्त पीकॉक को और क्रो को अपनी गलती का एहसास हुआ कि हम दोनों गॉड को थैंक नहीं करते थे और उन दोनों ने अल्लाह को सॉरी कहा और थैंक भी कहा करा। Moral of the story is, हमें जो भी मिलता है हमें उससे खुश रहना चाहिए और थैंक करना चाहिए अल्लाह को। और हर एक जन यूनिक है, हर एक जन के पास अलग-अलग टैलेंट है। कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है, कोई मैथ्स में अच्छा है, कोई इंग्लिश में अच्छा है, कोई स्टडिंग में अच्छा है, कोई क्लाइंबिंग में अच्छा है, कोई प्लेइंग में अच्छा है।
यानी राइट, यानी अल्लाह ने सबको अलग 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 क्वालिटीज से नवाजा है, राइट?
हर एक जन यूनिक है।
हर एक जन यूनिक है। सनाया, आपने क्या सीखा?
जो भी अपने को अल्लाह ने दिया है अपने को थैंक करना चाहिए।
बिल्कुल ठीक, अल्लाह ने हमें जो भी अता फरमाया है ना, हमें अल्लाह को थैंक करना चाहिए। बच्चों, ये गलती हमसे भी हो जाती है ना। काफ़ी बार जब मम्मा हमारे लिए खाना बनाती है, फॉर एग्जांपल दाल राइस और सब्ज़ी बनाती है, तो हम क्या बोलते हैं, नहीं हमें ये नहीं खाना। हम अल्लाह का थैंक यू नहीं करते कि अल्लाह ने हमें खाना दिया। वर्ल्ड में पता है कितने सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास खाना नहीं होता, जो खाने का लिए तरसते हैं, जिनके पास थोड़ा सा भी खाना नहीं होता है।
हाँ।
पर ये गलती हम करते हैं ना, मेरे से तो होती है ये गलती। आप करती है ये गलती?
नहीं, मेरे को तो वो सब पसंद है खाना।
अब्बास, आप करते हैं ये गलती?
कभी कभार हो जाती है।
है ना, हम लोग तो सब ह्यूमंस हैं, हम लोग तो छोटी मोटी गलती करते हैं ना।
करते हैं।
फिर हम हमारे पेरेंट्स से कितनी चीज़ों के लिए ज़िद करते हैं, हमारे पास तो बहुत सारे टॉयज़ होते हैं, फिर भी हमको क्या लगता है हमारे पास तो टॉयज़ ही नहीं है, हमारे मम्मा पापा हमको नए टॉयज़ दिलाते ही नहीं है।
हम्म।
फिर हम अल्लाह का थैंक यू नहीं करते, अपने पेरेंट्स को थैंक यू नहीं बोलते।
हम्म।
तो अब से जब आप घर पर जाएंगे आप दोनों और हमारे बच्चे भी जो घर बैठे हैं, वो सबसे पहली चीज़ क्या करेंगे?
अल्लाह को थैंक यू कहेंगे और सॉरी कहेंगे कि हम आपसे थैंक नहीं करते थे आपको,
करें।
और सिर्फ
और सिर्फ
कंप्लेंट्स करते थे।
और सिर्फ कंप्लेंट्स करते थे।
राइट सनाया, आप भी घर पे जाके क्या करेंगी?
यस। मैं सबसे पहले अल्लाह को थैंक बोलूँगी पेरेंट्स देने के लिए।
पेरेंट्स देने के लिए। और आप सबसे पहले किस चीज़ के लिए थैंक्स बोलेंगे?
पेरेंट्स देने के लिए और हमें जो आप देते हैं वो सब कुछ के लिए।
बिल्कुल ठीक, हमें अल्लाह का थैंक यू बोलना चाहिए कि अल्लाह ने हमें कितनी सारी चीज़ों से नवाजा है, लेकिन हम सिर्फ कंप्लेंट्स करते हैं। हमें कंप्लेंट्स नहीं करनी चाहिए, हमें तो दुआ करनी चाहिए। अगर हमें कुछ चाहिए और हम अल्लाह से दुआ करेंगे तो अल्लाह तो हमें ज़रूर देंगे। अल्लाह तो हमें कहते हैं कि अगर अल्लाह से दुआ की जाए तो अल्लाह बच्चों की और हर किसी की बात सुनते हैं। तो प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि अब से आप कंप्लेंट्स कम करेंगे और अल्लाह ने आपको जो भी अता किया है उसके लिए आप अल्लाह से शुक्रन अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहेंगे। तो आइए देखते हैं कि सिस्टर फ़ातिमा आपके लिए क्या इंटरेस्टिंग लेकर आई हैं।
प्यारे बच्चों, सलाम अलैकुम। हम सब अक्सर एक सवाल करते हैं लाइफ में कि इल्म इम्पोर्टेंट होता है या माल इम्पोर्टेंट होता है। इसका जवाब आपको पता है इमाम अली अलैहिस्सलाम हमें दे चुके हैं, लेकिन पहले हम अपने बच्चों से पूछते हैं कि उन्हें क्या इम्पोर्टेंट लगता है। अस्सलाम वालेकुम किड्स।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम अस्सलाम।
आपको क्या लगता है कि बहुत ज़्यादा इल्म होना इम्पोर्टेंट है लाइफ में या बहुत ज़्यादा दौलत होना इम्पोर्टेंट है?
इल्म,
इल्म।
आप हमको बताएंगे क्यों? व्हाट आर योर रीजंस? एक आप बताइए पहले।
ताकि दौलत हमारे पास होती है तो हम लालची हो जाते हैं, हमारे पास इल्म रहता है तो हम एकदम काइंड रहते हैं और सब हमें पसंद करते हैं।
वेरी गुड मोहम्मद अब्बास, माशाअल्लाह। मतलब आपसे तो हम इतना प्यारा जवाब एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे। फॉर योर एज आप तो बहुत छोटे हैं। Very nice, I am so happy and proud of you. आप बताइए सनाया।
अगर हमारे पास ज़्यादा मनी रहता है, दौलत रहती है, तो हम ग्रीडी बन जाते हैं और दूसरों को अपने पुराने दोस्तों के साथ खेलते ही नहीं है।
गुड, ये भी ठीक है।
वैसा।
हम लोगों में यानी कहीं ना कहीं एरोगेंस आ जाता है, राइट?
हाँ, और वो बोलते हम जब भी पुअर थे तो हम अपने पुराने दोस्तों के साथ खेलते थे, अभी रिच चुके तो नहीं खेल रहे।
नहीं खेलते, यानी हमें एक जो दौलत है वो एरोगेंट बना देती है ना, घमंडी बना देती है। अब देखते हैं इमाम अली अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम कहते हैं कि इल्म ज़्यादा हो या दौलत ज़्यादा हो तो इल्म बेहतर है, क्योंकि अगर दौलत ज़्यादा होती है तो हमें दौलत की हिफाजत करनी पड़ती है, जबकि इल्म हमारी हिफाजत करता है, है ना। हम लोगों को हमेशा डर रहता है ना, अरे हमारी दौलत छीन ना जाए, गोल्ड छुपा के रखो, कैश छुपा के रखो, राइट, ऐसा होता है। सेकंड वो क्या कह रहे हैं, सेकंड कह रहे हैं कि दौलत बांटने से ना ख़त्म हो जाती है, जबकि इल्म बांटने से बढ़ता है।
पढ़ता है,
अगर हम सबको पैसे देते रहेंगे, चलो तुम ले लो एक हज़ार, तुम ले लो दो हज़ार, तुम ले लो दस हज़ार, तो कहीं ना कहीं हमारे पैसे ख़त्म होने लगेंगे। लेकिन अब जो हमने सीखा है वो हम सनाया को बताएंगे, तो सनाया के पास भी वो इल्म है, वो हमारे पास भी है। फिर सनाया ने जाके मोहम्मद अब्बास को बताया, तो मोहम्मद अब्बास के पास भी वो इल्म है। तो इल्म क्या होता है, बांटने से मल्टीप्लाई होता है।
बड़ा होता है।
और लास्ट चीज़ ये है, इल्म इसीलिए बेटर है दौलत के आगे, क्योंकि जितने भी दौलतमंद लोग होते हैं वो फना हो जाते हैं, यानी सब बर्बाद हो जाते हैं, मर जाते हैं। आप कितने भी बड़े बादशाह हों, आपको मरना ही है, है ना। लेकिन जितने भी आलिम लोग होते हैं वो बाकी रह जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आइंस्टाइन, आज तक आइंस्टाइन की हम थियोरीज की बात करते हैं, राइट। आइजैक न्यूटन, आज तक हम उनकी थियोरीज की बात करते हैं, यानी उनका इल्म जो था वो आज भी बाकी है। बाकी बड़े सारे दौलतमंद लोग क्या हुए, ख़त्म हो गए, फना हो गए। तो अब हमने जब इल्म की अहमियत जान ली है तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
जी।
हम हमेशा क्या करते हैं, हु एम आई खेलते हैं, आप लोग को याद है?
जी।
हाँ हुआ मैं।
आज भी हम हु एम आई से स्टार्ट करेंगे।
जी।
ओके, सो पहले किससे स्टार्ट करें, आपसे
हम्म,
मैं।
करें, आ, सनाया से करें?
मैं
जी।
ओके चलिए सनाया से स्टार्ट करते हैं। सनाया गौर से सुनिए question. Okay, my husband is an imam, my sons are youths of paradise and my father is the last of prophets. यानी मेरे जो शौहर हैं वो इमाम हैं, मेरे जो बेटे हैं वो जवानान जन्नत के सरदार हैं, और जो मेरे बाबा हैं वो आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। क्या आप जानती हैं किस हस्ती की बात कर रहे हैं हम?
नहीं,
सोचिए सोचिए, आपको पता है, you know it.
बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामु अलैहा
Very good Sanaya. सलामुल्लाह अलैहा, यानी बीबी जहरा की बात हो रही है।
अलैहा।
इनके हस्बैंड कौन है आप बताइए, आप बताइए मोहम्मद अब्बास।
इमाम अली अलैहिस्सलाम,
वेरी गुड। इनके बेटे कौन है जो जवानान जन्नत के सरदार हैं?
इमाम हसन एंड इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम।
वेरी गुड, माशाअल्लाह। तो अब आपको पता चला हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं बीबी जहरा सलामुल्लाह अलैहा की। और वो जो है तो रसूल अल्लाह जो उनके आखिरी नबी हैं ना, उनके जो बाबा हैं वो आखिरी नबी हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर टू आपसे स्टार्ट करेंगे मोहम्मद अब्बास, ठीक है?
I am called as Malikatul Arab, my daughter is chief of women and my husband is prophet of Allah. यानी मुझे मलिकतुल अरब कहा जाता है, मेरी जो बेटी है वो सैयदतुन निसाइल आलमीन है और मेरे जो हस्बैंड हैं वो अल्लाह के नबी हैं। मैं कौन हूँ?
जनाब खदीजा,
वेरी गुड, माशाअल्लाह मोहम्मद अब्बास, वेरी नाइस। जनाब खदीजा बिनते खुवैलिद सलामुल्लाह अलैहा। अब आप बताइए इनके हस्बैंड कौन है?
होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
माशाअल्लाह। और सैयदतुन निसाइल आलमीन उनकी जो बेटी हैं वो कौन है?
बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा,
माशाअल्लाह, वेरी गुड, जज़ाकल्लाह मोहम्मद अब्बास। तो थर्ड क्वेश्चन ये है कि I stay with Bibi Fatima Zahra सलामुल्लाह अलैहा, I help her in the household work and Hasnain अलैहिस्सलाम कॉल मी अम्मा, मदर। यानी मैं बीबी ज़हरा के साथ रहती हूँ, मैं उनके काम में उनकी हेल्प करती हूँ और हसनैन अलैहिस्सलाम मुझे अम्मा कह के पुकारते हैं, यानी माँ कह के पुकारते हैं। मैं कौन हूँ? बीबी फातिमा ज़हरा के साथ कौन रहती थी जो उनके साथ घर में उनके कामों में हेल्प करवाती थी?
बीबी फिज़ा।
जी यू आर राइट, बीबी फ़िज़ा है वो जो बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साथ उनके घर में रहती थी। फिर एक दिन बीबी ज़हरा काम करती थी, एक दिन बीबी फ़िज़ा काम करती थी, है ना।
फिज़ा काम करती थी।
और हसनैन अलैहिस्सलाम जो है वो उन्हें क्या बुलाते थे?
अम्मा।
अम्मा बुलाते थे या फिर माँ बुलाते थे। ये तो खैर हम अपने उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं, वो अरबिक में कुछ और बुलाते होंगे। ओके ठीक है, चलिए अब हम जी के क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, हमारे जनरल नॉलेज।
जी।
ये वाला हम पहले मोहम्मद अब्बास से स्टार्ट करते हैं। मोहम्मद अब्बास, आपको यंग वंस पता है क्या होते हैं? यंग वंस यानी कोई भी अगर एनिमल है उसका यंग वन को हम क्या कहते हैं, यानी उसका जो बेबी होता है उसको क्या कहते हैं?
यंग वन
आप आप बता सकते हैं?
कब?
हम आपको पूछें?
जी।
ओके, आप क्वेश्चन समझ गए क्या है? यानी हम यंग वंस पूछ रहे हैं, यानी सपोज डॉग, अब डॉग के हम बेबी को क्या कहते हैं?
पपी।
पप्पी,
वेरी गुड, बट ये मोहम्मद अब्बास का चांस था। चलो ठीक है, अब आप बताइए मोहम्मद अब्बास, जो गोट होता है उसके यंग वन को हम क्या कहते हैं? अच्छा, काव के यंग वन को बताइए, काव के यंग वन को हम क्या कहते हैं?
कब,
नो, वो तो हम लायन के यंग वन को कहते हैं।
काफ,
Yes, C A L F, calf. Cow के यंग वन को हम क्या कहते हैं?
काफ,
का
काफ कहते हैं। अच्छा आप बताइए कैट के यंग वन को क्या कहते हैं?
किटन।
वेरी गुड, माशाअल्लाह। और अभी जैसे कि हमने आपको बताया कि हम लायन के यंग वन को क्या कहते हैं, अभी वेरी गुड, कब कहते हैं।
कब,
लायन या टाइगर हो, इन दोनों के यंग वंस को, यानी इनके जो छोटे बेबी होते हैं उनको हम कब कहते हैं।
कब कहते हैं।
वेरी गुड, ओके। तो ये हमारे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन आंसर थे। अब आता है हमारा अरबिक का वर्ड। लास्ट टाइम हमने कौन सा अरबिक वर्ड बताया था?
एन मीन्स आईज,
एन। क्या होता है एन? वेरी गुड, आपको याद है एक और था?
नहीं याद है? शम्स था, मीन्स सन, राइट? हम लोगों ने आपको बताया था ना।
हाँ।
ठीक है, आज का हमारा अरबिक का वर्ड है निसा। कोई बता सकता है निसा मतलब क्या होता है? कुरान में सूरा भी है इस नाम से, सूरह निसा हम कहते हैं। Do you have any idea? निसा यानी लेडी, औरत, खातून को हम अरबिक में क्या कहते हैं?
निसा।
निसा। और तभी हम बीबी ज़हरा को क्या कहते हैं? सैयदतुन निसाइल आलमीन, यानी जितनी भी निसा हैं इस दुनिया में, आलमीन की निसाओं की सैयद यानी चीफ ऑफ विमेन।
निसा।
निसा यानी विमेन, लेडी। अब आप लोग को याद रहेगा?
जी।
वेरी गुड, माशाल्लाह। तो अब आप लोगों के पास इल्म आ चुका है, तो अब आप इसको क्या करेंगे?
इस्तेमाल।
ओके, इस्तेमाल करेंगे एंड मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, आज का हमारा सेगमेंट हम यहीं ख़त्म करते हैं। देखते हैं Nishat Ghazala हमारे बच्चों के लिए कौन से Amazing Facts लेकर आई हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम किड्स। तो चलिए देखते हैं हमारे स्टूडियो में मौजूद नन्हे एंकर्स को कैसा फील हो रहा है यहाँ आके और इनके इल्म में कितना इजाफा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम सनाया।
वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद अब्बास।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसा लग रहा है आपको आके यहाँ पे? ऐसा लग रहा है कि आप लोग कुछ नया सीख रहे हो, आपको कुछ नॉलेज और पता गेन कर रहे हो आप लोग?
जी।
और आपको?
हाँ।
वेरी गुड। चलिए ठीक है, तो इससे पहले हम आगे बढ़े, मेरा एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, and kids even you all are participating, आप भी मुझे बताइए, हम कहते हैं एक साल कंप्लीट हो गया, ऑलमोस्ट ईयर 2022 भी ख़त्म, ऑलमोस्ट थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को, तो ये वन ईयर कैसे कंप्लीट होता है, कैसे ख़त्म होता है?
सही।
मोहम्मद अब्बास आप बताएंगे?
ट्वेल्व मंथ्स।
ट्वेल्व मंथ्स आप ट्राई करेंगी?
यस।
बताइए।
ट्वेल्व मंथ्स।
ट्वेल्व मंथ्स यानी कि हम जब 365 डेज इन अ ईयर कंप्लीट करते हैं तब हमारा वन ईयर होता है। और ये फॉर्म कैसे होता है बताऊं मैं आपको?
जी। जी। जी।
बताऊं आपको? When earth completes one full rotation on the circle around the sun is called one year. देखिए यहाँ पे तो ये अर्थ है और ये जब सन को वन फुल राउंड कंप्लीट करती है ना किड्स, तब हमारा वन ईयर फॉर्म होता है।
जी।
ठीक है, तो आज हम इस ऐसी कंट्री की बात करेंगे जो कंट्री अर्थ के एक वैसे रीजन में, एक ऐसे रीजन में जहाँ के बहुत बड़े दिन और बहुत बड़ी रातें होती हैं। कोई गेस कर सकता है कि हमारे जो डे टाइम होता है और जो हमारी इवनिंग होती है वो कितने आवर्स की होती है यूजुअली, नॉर्मली? जी बताइए।
Two hours, two three hours
आपका डे, वन डे कितने आवर्स का होता है मोहम्मद?
Twenty four hours.
और twenty four hours,
24 आवर्स का तो हमारा फुल डे होता है इंक्लूडिंग नाइट, जिसमें कि 12 घंटे का दिन, 12 घंटे की रात।
ten hours, ten hours,
नो नॉट टेन आवर, ट्वेल्व आवर्स का एक डे होता है और ट्वेल्व आवर्स की एक नाइट होती है। So we complete 24 hours in a day. लेकिन जिस कंट्री की मैं बात कर रही हूँ ना, वो एक नॉर्डिक कंट्री है और वो अर्थ के एक ऐसे रीजन में पाई जाती है जहाँ पे 6 month summer, 6 month winter. Something interesting about this country, what makes it unique is कि इस नॉर्डिक कंट्री में जब समर होता है ना सीजन, तो सन जो होता है कभी सेट नहीं होता है, कभी मगरिब ही नहीं होती है। Isn't it amazing?
जी।
जी।
हाँ, और इसी वजह से इस कंट्री को लैंड ऑफ मिडनाइट सन भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जब समर्स होते हैं ना तो रात के 12 बजे भी और 2 बजे भी सूरज नहीं ढलता है, सूरज वैसे ही रहता है। देखिए यहाँ पे ये रात के 12 बज रहे हैं या 1 बज रहे हैं, लेकिन ऐसा लगेगा जैसे हम दिन है, लेकिन ये दिन नहीं है। ये क्यों हो रहा है पता है? मैं आपको इसका, हाँ वेरी गुड, समर है, लेकिन समर तो हमारे इंडिया में भी आता है, लेकिन रात बराबर रात के टाइम पे होती है, दिन बराबर दिन के टाइम पे होता है ना।
ताकि वो समर है।
हाँ।
सन अपने टाइम पे राइज होता है, सन अपने टाइम पे सेट होता है। लेकिन यहाँ पे ये क्यों होता है कि देखिए अर्थ जो है, क्या अर्थ स्ट्रेट है सन के?
नो।
नहीं ना, अर्थ टिल्ट है। इसी वजह से जब ये अर्थ टिल्ट है और अर्थ जब हाफ राउंड कंप्लीट करती है तो ये रीजन, ये रीजन जो होते हैं ये सन के जस्ट सामने होते हैं, तो यहाँ पे इस वजह से कभी सन गुरूब नहीं होता है, मगरिब नहीं होती है। और जब यही ऑपोजिट डायरेक्शन में आती है तो ये साइड अपोजिट आ जाती है, तो यहाँ पे सन की रोशनी नहीं आती है, इस वजह से विंटर लॉन्ग होता है। जी मोहम्मद अब्बास, आपको कुछ क्वेश्चन है?
दीप्ति, वन क्वेश्चन, वहाँ के लोग को नमाज का टाइम कभी हुआ वो कैसे पता चलता है?
Very good, I was about to ask you कि ये मुझे आप बताइए। देखिए नमाज तो सब पे वाजिब है ना, रमज़ान, हाँ रमज़ान में रोज़े रखना तो सब मुसल मुस्लिम्स पे, हर प्रैक्टिसिंग मुस्लिम जो होगा वो नमाज पढ़ेगा
मेरे को भी यही पूछना था।
मुझे पता चला,
और वो रोज़े भी रखेगा।
याद आ गया। कितने बज रहे उसके हिसाब से, कितने बजने के बाद कितनी मिनट उसके हिसाब से।
स्मार्ट किड, वेरी गुड। जी हाँ, तो वहाँ के लोग जिस तरह से हमारे इंडिया में, एशिया में जब सूरज गुरूब होता है हमें पता चल जाता है कि अब ये मगरिब टाइम है, जब सनराइज़ होता है तो हमें पता चल जाता है कि अब फजर स्टार्ट होने वाली, बस सनराइज़ हो रहा है ना। लेकिन इन कंट्रीज़ में it's so difficult to understand कि अब मगरिब हो रही है या फजर हो रही है। तो ऐसे लोगों का प्रेयर टाइमिंग होता है, स्केड्यूल होता है जो ये लोग फॉलो करते हैं। ठीक है, isn't it something very new which we got to know,
जी। ji.
यस।
है ना? और आपको पता है इतने सख्त हालात के बाद भी, चल इसके बारे में तो आपको बाद में बताऊंगी, मैं सिर्फ सबसे पहले शुक्र अदा करती हूँ परवरदिगार का कि जिसने हमें एक ऐसे रीजन में, ऐसी कंट्री में रखा है जहाँ पे हर चीज़ मियानवी है, प्रॉपर सनराइज़ होता है, प्रॉपर सनसेट होता है। अब वहाँ के लोगों को कितना डिफ़िकल्ट होता होगा ना, बट स्टिल दे प्रे, है ना, दे ऑफर प्रेयर्स। और आपको पता है इतने सख्त हालात के बाद भी ये कंट्री दुनिया की खुशहाल कंट्रियों में कितने नंबर पे आती है, आप बताइए?
हाँ।
एट।
Very good. यानी कि in the world Norway, which country I am talking about, comes on the eighth rank among the prosperous countries in the world. और आपको पता है ये कंट्री और किस किस चीज़ों के लिए फेमस है?
जी, वहाँ पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी सबसे ज़्यादा होता है।
बताइए। ओके,
मतलब कि वहाँ के जो लोग रहते हैं वो दुनिया की सबसे बड़ी लाइफ जीते हैं।
वेरी गुड। जी हाँ, अब आप मुझे बताइए कुछ something about Norway.
घूमने की अच्छी जगह हो सकती है।
Very good. This is, yes, this is a one of the tourist spot. Yes, let me tell you.
Norway has the magical sky.
Very good. Norway is known for phenomenal fights and lakes, including magical skies. Very good. क्या आप मुझे बता सकते हो मैजिकल स्काईज क्या होता है? What do you mean by that?
Magical sky mean sky में एक ब्यूटीफुल कलर आ गया है।
Amazing, yes. चलो let me show you this. See, this is the picture. Isn't it good?
Yes, beautiful,
Yes, beautiful.
Yes,
very good.
yes, this is something.
It is very pretty.
Yes, और आपको पता है ये जो मैजिकल स्काई है, this is known as northern lights. और ये कब एक्सपीरियंस कर सकते हैं हम?
Uh, December.
दिसंबर।
जी, It's magnificent.
September.
ठीक है, नॉर्दर्न लाइट्स को हम देख सकते हैं फ्रॉम सितंबर टू मार्च, जब ये पीक पे होती है। और ये पीक पे क्यों होती है? बिकॉज उस कंट्री में विंटर्स होते हैं। और जैसे कि मैंने कहा आपको कि विंटर्स आर लॉन्गर, उस वजह से नाइट्स आर लॉन्गर, और नाइट्स लॉन्गर होती है तो सब तरफ जब डार्क होगा तो ये जो वेव्स हैं, ये जो रेज हैं, वो ज़्यादातर ज़्यादा देर तक लोगों को एक्सपीरियंस देखने मिलती है।
Ji
और this makes Norway attractive, unique in the world, है ना।
ji ji ji.
अच्छा चलिए, अभी हमने नॉर्वे का कुछ Amazing Facts के बारे में बात करें। अभी आप मुझे बताइए वहाँ के लोगों को खाने में क्या पसंद है?
Fish balls,
Fish balls, okay, you want to try?
Yes.
बताइए।
Fish ball भी खा सकते।
फिश बॉल्स ही, मीट बॉल्स नहीं खाते हैं वो लोग?
हाँ। हाँ।
जी हाँ, वहाँ के लोग खाना पीना बहुत पसंद करते हैं खाना। वो लोग फिश बॉल खाते हैं, मीट बॉल खाते हैं, पोटैटो डम्पलिंग्स खाते हैं, वॉफल्स खाते हैं। जी हाँ, और तो और आपको पता है वहाँ का एक ब्रूनोस चीज़ है जो वहाँ का ट्रेडिशनल चीज़ होता है, और वो कैसे बनता है? That is made up from milk and cream.
milk and cream.
That is also, हाँ, मिल्क और क्रीम से बनता है ब्रोनोस। फरिकल भी होता है एक, फरीकल दैट वो वहीं के टर्म्स में कहते हैं फरीकल्स।
जी।
एक ये ऐसी डिश है जो मीट और कैबेज से बनती है। वहाँ के लोग रोटी खाते हैं?
नहीं।
हाँ, रोटी तो हम एशियंस खाते हैं ना, वहाँ के लोग क्या खाते हैं, उसका सब्सटीट्यूट क्या है बताइए?
जी, इंडियन। वहाँ के लोग मिल्क से बना हुआ कुछ खाते हैं।
हम्म, मिल्क से बना हुआ, यस हमने ट्राई कर लिया, चीज़ खाते हैं, लेकिन रोटी का सब्सटीट्यूट क्या है वहाँ पे?
ब्रेड।
पराठा।
वेरी गुड, ब्रेड। रोटी नहीं, पराठा कैसे बनेगा? नहीं, वो लोग खाते हैं brown bread, they are very fond of brown breads.
ब्रेड।
तो आई होप आप लोग को ये टूर कंट्री विजिट अच्छा लगा,
जी।
जी।
है ना? हम उम्मीद करते हैं कि हम भी कहीं जाएं, परवरदिगार ने बहुत सारी वर्ल्ड में यूनिक यूनिक अपनी नेमतें बनाई हैं, हम उसको एक्सप्लोर कर सकें, है ना?
जी।
तो आप रेडी हैं चलने के लिए?
जी।
इस वेकेशन हम नॉर्वे जाएंगे, <laughs> चले इंशाल्लाह।
जी।
सो आई बिलीव कि हमारे इन बच्चों के साथ नॉर्वे की इतने इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपने भी सुने, आपको भी अच्छे लगे। हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार हम सब के इल्म में इजाफा करे और हमें नेकी की हिदायत दे। आप लोगों से फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नए एपिसोड में एक नई कंट्री टूर के साथ या कोई और नए अमेजिंग फैक्ट के साथ। हमें दीजिए इजाज़त।
बाय, खुदा हाफिज़।
बाय, खुदा हाफिज़।